वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि शॉर्ट कम्युनिकेशन पेपर्स क्या होते हैं। जैसे आप जर्नल में किसी जर्नल में पेपर डालते हैं तो डिफरेंट कैटेगरी आपको देखने को मिलती है। तो जैसे हमारे पास कुछ कैटेगरी हैं, ठीक है। तो जैसे फर्स्ट कैटेगरी है रेगुलर पेपर होता है, या जिसको हम फुल लेंथ पेपर भी कहते हैं। सेकंड है इनवाइटेड पेपर्स होते हैं या स्पेशल इशू भी कह सकते हैं। थर्ड कैटेगरी है सर्वे पेपर है, रिव्यू या फिर रिव्यू पेपर है। फोर्थ वन है बुक चैप्टर है। फिफ्थ वन है शॉर्ट रिसर्च कम्युनिकेशन है। सिक्स्थ वन है कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग क्या होता है, और सेवन्थ है फॉरम्स क्या होते हैं, ठीक है। डिफरेंट जर्नल में आप देखेंगे तो आपको जब आप पेपर सबमिट करते होंगे एडिटोरियल मैनेजर में तो आपको ये कुछ कैटेगरी दिख, दि, आ, आ, देखने को मिलती होंगी। तो इसमें हम पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि सातों कैटेगरी में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो फर्स्ट है अपने पास रेगुलर पेपर्स या फिर जिनको बोलते हैं फुल लेंथ पेपर। बेसिकली क्या होता है कि जब आप किसी भी जर्नल में पेपर डालते हैं तो ये आपको पहली कैटेगरी मिलती है जिसमें आप ईयर के बारह महीने इस कैटेगरी में पेपर आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि नॉर्मली आपने कोई रिसर्च पेपर लिखा जिसमें आपको लगता है कि आ, आ, ये मान के चलिए कि मिनिमम दस पेज से ज़्यादा लेंथ का पेपर है, ठीक है। तो आपको लगा कि इसको हम रेगुलर पेपर में डाल देते हैं, नॉर्मली ये इस कैटेगरी में पब्लिश होना चाहिए, तो ये आपका रेगुलर पेपर या फुल लेंथ पेपर में आ जाता है जिसकी लेंथ दस पेज से ज़्यादा है। दस के अराउंड भी हो सकती है, लेकिन हम नॉर्मली इसके बेस पे अदर अदर जो कैटेगरी है उसमें थोड़ा डिफ्रेंशिएशन करते हैं, ठीक है। सेकेंड है अपने पास इनवाइटेड पेपर, स्पेशल इशू क्या होता है। इसमें क्या होता है, इनवाइटेड पेपर में क्या होता है कि जैसे क्या जर्नल क्या करते हैं कि उन्होंने टाइम टू टाइम ये आपको ये विंडो आपको बारह के बारह महीनों ओपन नहीं मिलेगी, किसी पर्टिकुलर टाइम में इन्होंने क्या किया कि चलो हम स्पेशल इशू निकालते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि उन्होंने दे दिया कि हम इस टाइम पीरियड में इस कैटेगरी के अंडर स्पेशल इशू पेपर एक्सेप्ट करेंगे, तो इसमें आप ये डाल सकते हैं। ये रेगुलर में क्या होता है, रेगुलर है कि पूरे ट्वेंटी फोर इंटू सेवन और स्पेशल में कि पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, ठीक है। थर्ड है अपने पास सर्वे पेपर या फिर रिव्यू पेपर भी कह सकते हैं इसे। सर्वे पेपर में क्या होता है कि आप जैसे इसमें आपका मतलब इसमें आपको अपना नया काम तो नहीं दिखाना पड़ता, लेकिन आपको एनालाइज करना होता है जिस टॉपिक पे आप काम कर रहे हैं। सपोज आप फिक्स पॉइंट पे काम करें तो फिक्स पॉइंट की आपने एक पर्टिकुलर डोमेन उठाया, उसमें आपने चालीस पचास पेपर लिए और देखा कि हाँ इसमें ये काम, उन चालीस पचास पेपर के काम को एक पेपर में समराइज करना है आपको। तो इसमें क्या चाहिए, आपको थोड़ा डीप नॉलेज होनी चाहिए अपने सब टॉपिक की, और फिर उसके बाद आप रिव्यू पेपर या सर्वे पेपर लिखते हैं। सर्वे पेपर में आपने समराइज किया कि इस ऑथर ने ये काम किया, इस ऑथर ने इसको ऐसे करके आगे बढ़ाया, तो आप एक चैन बनाते हुए स्टार्ट करते हुए कंक्लूजन तक पहुंचते हैं। सर्वे पेपर का एक बेनिफिट क्या होता है कि जैसे जो नए रिसर्चर आते हैं रिसर्च में, तो उनको अगर उनके फील्ड का सर्वे पेपर मिल जाता है तो ये काफ़ी मतलब लेस टाइम में तो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। और एज अ रिसर्चर आपको क्या फ़ायदा होता है सर्वे पेपर लिखने का कि इसके साइटेशन बहुत जल्दी इंक्रीज होते हैं, क्योंकि हर कोई प्रीफर करता है कि सर्वे पेपर से उसका काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। फोर्थ है अपने पास बुक चैप्टर में क्या होता है कि बुक चैप्टर जैसे आपने डिफरेंट बुक में डिफरेंट बुक पढ़ी होंगी, जैसे मैथ की बात करें तो लीनियर एल्जेब्रा की बुक है तो उसमें लीनियर एल्जेब्रा का सारा मटेरियल मिलेगा। ऐसा तो नहीं कि उसमें डिफरेंशियल इक्वेशन भी आ रहा है, ग्रुप थ्योरी, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो बुक चैप्टर में क्या होता है कि कोई जर्नल क्या करता है, पर्टिकुलर टॉपिक पे एक बुक चैप्टर निकालता है जो कि बेसिकली स्कोपस इंडेक्स में पब्लिश होता है, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर टॉपिक पे आ, कोई जर्नल किसी जर्नल में आप पेपर सबमिट कर सकता है। अगर सपोज आपको लगता है कि मैट्रिक्स थ्योरी का बुक चैप्टर है तो उसमें मैट्रिक्स थ्योरी से आपका काम है तो उसमें आप भेज सकते हैं। फिफ्थ वन है शॉर्ट कम्युनिकेशन पेपर। क्या होता है फिफ्थ वन में, क्या है कि बेसिकली ये आपका रिसर्च आइडिया है, किसी भी टॉपिक में हो सकता है, बट इसमें क्या है कि थोड़ा लेंथ, अगर आपको लगता है आपकी पेपर की लेंथ क्या है, ए, आ, कुछ शॉर्ट कम्युनिकेशन में एक दो पेपर की, एक दो पेज के भी होते हैं, आपको लगता है कि चार से पाँच लेंथ का पेपर है तो आप शॉर्ट कम्युनिकेशन में इस कैटेगरी में सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। ये भी मतलब सा, सारे जर्नल इस कैटेगरी में पब्लिश नहीं करते, कुछ पर्टिकुलर जर्नल है जो इस कैटेगरी में पब्लिश करते हैं। सपोज अगर फॉर एग्जांपल कहें जैसे पाइथागोरस थ्योरम है, सपोज आप पाइथागोरस थ्योरम आज से पहले नहीं है, आपको आइडिया आइडिया आया कि हाँ पाइथागोरस, आपके मन में आया कि हाँ पाइथागोरस थ्योरम इस तरीके से आ, ये है मतलब, तो आप आपने पेपर लिखा उसमें ये करके आप जर्नल को भेज सकते हैं। भले आपका एक थ्योरम है उसका प्रूफ है तो आप इस तरीके से जर्नल को इस कैटेगरी में शॉर्ट रिसर्च कम्युनिकेशन में भेज सकते हैं। तो इसमें हम आगे चल के कुछ जर्नल डिस्कस करेंगे जो शॉर्ट रिसर्च कम्युनिकेशन में पेपर लेते हैं और उसमें कुछ लिमिटेशन होती है, किसी जर्नल में वर्ड्स की लिमिटेशन है, किसी जर्नल में पेज की लिमिटेशन है कि हाँ इतने लेंथ से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, ठीक है। सिक्स कैटेगरी अपने पास कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग। कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग में क्या होता है कि इसमें जो पेपर एक्सेप्ट होते हैं वो भी स्कोपस इंडेक्स में पब्लिश होते हैं। इसमें नॉर्मली ऐसा समझे कि आपका थोड़ा सा जो मेन रिसर्च जो जो रेगुलर पेपर है उससे थोड़ा सा हल्का सा लो लेवल का काम होता है, तो आप इसको कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग में पब्लिश कराना प्रीफर करते हैं। सेवन्थ कैटेगरी है ये, जैसे आ, ये डिफरेंट नाम से भी जाना जाता है अलग अलग जर्नल में, तो जो ये फॉरम करके ये actually journal of optimization theory and application में फॉरम के नाम से एक कैटेगरी इनके पास। इसमें क्या होता है या इसमें क्या होता है कि जैसे कोई पब्लिश पेपर है, सपोज मैंने कोई पेपर पब्लिश किया तो मुझे लगता है कि हाँ इस थ्योरम में थोड़ा सा ये दिक्कत रह गई, ये इंप्रूवमेंट होके ये ज़्यादा सही रहेगी या ऐसा होना, तो उसमें आप फॉर्म करके इसमें भी दो तीन लेंथ का पेपर बैठ के आप करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। इसको या फिर आपको कोई ओपन प्रॉब्लम होती है जो किसी भी टॉपिक की, तो वो भी आप डिस्कस करते हैं इस कैटेगरी में, ठीक है। अब हम कुछ जर्नल देखते हैं जो शॉर्ट कम्युनिकेशन पेपर में इस कैटेगरी में पेपर पब्लिश करते हैं। तो फर्स्ट जर्नल है अपने पास journal of computational and applied mathematics. ये एल्सवियर इसका पब्लिशर है और ये एस सी आई और S C I index journal है, ठीक है। इसका इम्पैक्ट फैक्टर है 2.872 और इसका जो रेस्ट्रिक्शन है अपने पास शॉर्ट कम्युनिकेशन जर्नल कैटेगरी में पब्लिश कराने का, इसमें आपका जो पेपर की लेंथ है एटमोस्ट फोर जर्नल पेज होनी चाहिए, ठीक है। सेकेंड है अपने पास Optimization Letters है। ये जर्नल क्या है, ये रेगुलर इश्यू भी पब्लिश करते हैं, ठीक है, और इसमें ये शॉर्ट कम्युनिकेशन भी पब्लिश करते हैं शॉर्ट कम्युनिकेशन कैटेगरी में, ठीक है। ये स्प्रिंजर इसका पब्लिशर है और इसमें क्या लिमिटेशन अपने पास कि जो है पेपर का जो लेंथ है वो दस जर्नल पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जितने भी ये जर्नल हम, हम डिस्कस करें सारे एस सी आई और या फिर एस सी आई इंडेक्स में हैं, ठीक है। थर्ड है अपने पास Operations Research Letters. इसमें क्या है कि आपका जो आ, पेपर लेंथ है वो आठ पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फोर्थ वन है अपने पास National Academy Science Letters. इस ये जो जर्नल है ये इंडियन जर्नल है ये, और इसमें क्या बात है, इसमें इसकी खास बात है कि ये शॉर्ट कम्युनिकेशन ही पेपर पब्लिश करता है और एक दो कैटेगरी और इसमें ये फुल इश्यू या फिर रेगुलर पेपर नहीं पब्लिश करता, ये सर्वे पेपर भी पब्लिश नहीं करता। सर्वे में क्या होता है कि सर्वे पेपर की लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, नॉर्मली आप ऐसे में चालीस से पचास या साठ सत्तर पेज भी जा सकती है आ, सर्वे पेपर में। तो इसमें क्या कंडीशन है, इसमें पेज लिमिट नहीं है, लेकिन आप इसको ऐसे समझें कि इसमें जो मैक्सिमम नंबर ऑफ वर्ड्स होंगे इस आर्टिकल में वो पंद्रह सौ से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, ठीक है। फिफ्थ जर्नल है अपने पास Proceedings of the Japan Academy series है, ठीक है। आ, ये S C I index journal है और इसमें ख़ास बात क्या है कि इसकी दो खास बात है। इसकी पहला है कि इसमें छः पेजेस से ज़्यादा आपकी पेपर की लेंथ नहीं होनी चाहिए, और दूसरा इसमें पेपर जो आप भेजेंगे by mail direct editor in chief को, एडिटर इन चीफ को आप डायरेक्ट बाय मेल सेंड करेंगे। बाकी जर्नल में से जो प्रीवियस जर्नल इनका अपना एक एडिटोरियल मैनेजर, उसमें आपको बाकायदा लॉगिन आईडी बना के फिर उसमें प्रोसेस फॉलो करके अपलोड करना होता है पेपर। इसमें बाय मेल सिंपली आप कर सकते हैं, ठीक है। सिक्स्थ जर्नल है अपने पास research in the mathematical science, ठीक है। इसका इसमें लेंथ तो कुछ मेंशन नहीं है, बट आप ये मान के चलिए अगर आपका पेपर आ, आठ पेज तक हो रहा है, आठ से आठ पेज तक हो रहा है, तो आप इसमें शॉर्ट कम्युनिकेशन कैटेगरी में डाल सकते हैं, ठीक है। ये स्प्रिंजर इसका पब्लिशर है और ये इसका इम्पैक्ट फैक्टर है one point eight two four. And सातवां जर्नल है अपने पास एनाल्स ऑफ Operations Research. इसमें भी ऐसा कुछ लेंथ मेंशन नहीं कि कितना पेज का होना चाहिए, लेकिन आप वही मान के अगर आपका पे, पेपर का लेंथ आठ पेज तक का हो रहा है तो आप इसमें शॉर्ट कम्युनिकेशन में डाल सकते हैं। हाँ, एट्थ जर्नल है अपने पास, लास्ट जर्नल है Archiv der Mathematik, ठीक है। इसमें क्या है, इसकी रेस्ट्रिक्शन है कि आपका पेपर लेंथ दस पेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ये जो जर्नल है सेवन्थ और एट, सिक्स सेवन एट, ये रेगुलर इशू में भी छापते हैं। I think ये सर्वे पेपर भी छापते हैं। अगर आप जब इसमें सबमिट करेंगे तो इसमें, या इनका जर्नल होम पेज देखेंगे तो इसमें सारी कैटेगरी बता देंगे कि इसमें क्या-क्या इसमें आप पब्लिश कर सकते हैं।